इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ friends कि आप realme के मोबाइल फ़ोन में जो है bluetooth se internet kaise चला सकते हैं या फिर आप bluetooth se internet share kaise कर सकते हैं किसी दूसरे मोबाइल में, या आप किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन से अपने फ़ोन में internet kaise चला सकते हैं bluetooth के माध्यम से, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए शुरू करते हैं। <clears throat> सबसे पहले देखिए आपको जाना है अपने realme mobile phone के सेटिंग में और आपको यहाँ bluetooth पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर क्लिक करके bluetooth को लेना है ऑन कर। अब दोस्तों देखिए आपको जिस भी मोबाइल फ़ोन के bluetooth से आपको अपने फ़ोन में नेट चलाना है या जिस भी मोबाइल में अपने आपको अपने फ़ोन आपको अपने फ़ोन का internet share करना है तो आपको जो है उस मोबाइल में भी bluetooth को लेना है ऑन कर। तो चलिए हमने यहाँ पर अपने दूसरे मोबाइल में भी bluetooth को ऑन कर लिया है। तो आप जैसे ही ऑन कर लेंगे तो यहाँ पर आपका bluetooth जो है उस डिवाइस को दोस्तों लेगा सर्च कर, यानी कि दोस्तों लेगा ढूंढ, और नहीं ढूंढ पाता है तो आप यहाँ एक बार रिफ्रेश पर दीजिए क्लिक कर, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक डिवाइस को ढूंढ लिया है क्योंकि मैंने अपने दूसरे फ़ोन का bluetooth ऑन कर रखा है। तो दोस्तों देखिए जब डिवाइस यहाँ पर सर्च हो जाए तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि आपको दोनों bluetooth डिवाइस का पेयर बनाना होगा। पेयर बनाने के लिए आप एक बार आप एक बार डिवाइस नेम पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके फ़ोन में भी एक दोस्तों पेयरिंग कोड बन जाएगा और दोस्तों उस मोबाइल में और दोस्तों उस मोबाइल में भी पेयरिंग कोड बन जाएगा जिस मोबाइल में आप जो है डेटा को शेयर करेंगे या जिससे डेटा लेंगे। तो आपको दोनों मोबाइल में जो है पेयर के ऑप्शन पर देना है क्लिक कर। तो आप जैसे ही पेयर के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो दोनों डिवाइस के bluetooth का पेयर बन जाएगा। अब दोस्तों देखिए आपको क्या करना होगा कि दोस्तों अगर आपको अपने फ़ोन का internet उस फ़ोन में शेयर करना है, मतलब आपको अगर डेटा को शेयर करना है, तब दोस्तों आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहले यहाँ पर बैक आइए और नीचे आकर आप यहाँ एक कनेक्शन एंड शेयरिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करिए और इसमें दोस्तों देखिए कनेक्शन एंड शेयरिंग में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा bluetooth टेथरिंग का। तो आपको ये सेटिंग आपको अपने फ़ोन में देना है ऑन कर। और दोस्तों आपको जिस मोबाइल में डेटा को शेयर करना है तो आपको जो है उस मोबाइल में आपने दोस्तों जिस डिवाइस का पेयर बना बनाया है तो उस डिवाइस पर एक बार आपको क्लिक करना होगा। और दोस्तों आपको उस मोबाइल फ़ोन में ये देखिए internet एक्सेस ये वाला सेटिंग आपको उस फ़ोन में देना है ऑन कर, जिसमें आप डेटा को शेयर करेंगे, मतलब आप अपने फ़ोन का जिसमें दोस्तों internet दोस्तों भेजेंगे। तो आपको क्या करना होगा कि आपको जो है उस फ़ोन में जो है internet एक्सेस वाला सेटिंग देना है ऑन कर। तो, तो दोस्तों जब आप उस फ़ोन में internet एक्सेस वाला सेटिंग ऑन कर देंगे तो आपके फ़ोन में भी यहाँ पर दोस्तों देखिए इस तरीके से ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा internet कनेक्शन शेयरिंग का, मतलब आपका internet जो है उस फ़ोन में शेयर दोस्तों हो रहा है। तो इसके बाद दोस्तों आपके फ़ोन का internet जो है उस फ़ोन में चलना शुरू हो जाएगा अगर आपके मोबाइल में internet ऑन रहेगा और आपके सिम में रिचार्ज रहेगा तो। तो इस तरीके से आप जो है डेटा को शेयर कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको अपने फ़ोन में दूसरे मोबाइल फ़ोन मोबाइल का internet लेना है तब आपको क्या करना होगा मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर बैक आना है और फिर से बैक आना है और आपको जाना है यहाँ देखिए कनेक्शन एंड शेयरिंग में, और इसमें आपको ये जो bluetooth टेथरिंग वाला सेटिंग है ये दोस्तों आपको अपने फ़ोन में देना है बंद कर। और दोस्तों ये bluetooth टेथरिंग वाला सेटिंग आपको देना है उस फ़ोन में ऑन कर जिसका डेटा आप अपने फ़ोन में लेंगे, मतलब आप जिससे internet चलाएंगे। तो यहाँ पर आप ध्यान रखिए कि आपको अपने फ़ोन में bluetooth टेथरिंग वाला सेटिंग देना है बंद कर और आपको उस फ़ोन में देना है ऑन कर जिस फ़ोन का डेटा आप अपने फ़ोन में लेंगे। और दोस्तों आपको अपने फ़ोन में कौन सा सेटिंग ऑन करना होगा मैं आपको बता देता हूं। तो बैक आना है और फिर आपको जाना है bluetooth में, और दोस्तों आपने जिस जिस bluetooth डिवाइस का दोस्तों पेयर बनाया है तो आपको जो है इस bluetooth डिवाइस पर क्लिक करना है और, और आपको दोस्तों इस बार अपने फ़ोन में ये internet एक्सेस वाला सेटिंग देना है ऑन कर, क्यों, क्योंकि दोस्तों आपको अपने फ़ोन में जो है डेटा को लेना है दूसरे मोबाइल फ़ोन से, मतलब आपको अपने फ़ोन में internet चलाना है। तो इस बार आपको अपने फ़ोन में ये internet एक्सेस वाला सेटिंग देना है ऑन कर। तो आप जैसे ही ये सेटिंग ऑन कर देंगे और दोस्तों उस मोबाइल में अगर bluetooth टेथरिंग वाला सेटिंग ऑन रहेगा तो उस मोबाइल फ़ोन का डेटा जो है आपके फ़ोन में शेयर होना शुरू हो जाएगा, मतलब आपके फ़ोन में जो है internet चलना शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है realme के मोबाइल फ़ोन में आप जो है bluetooth se internet को शेयर कर सकते हैं या फिर आप internet चला सकते हैं। वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।